Hello friends, welcome to my channel studytok। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं साइंस का Chapter 12 का क्वेश्चन आंसर class8। तो पहला क्वेश्चन है, धरती पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीवों की प्रजातियां उनके आसपास संबंधी को क्या कहा जाता है? इसका आंसर है जैव विविधता, विविधता ए। दूसरा प्रश्न है, अभयारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान में मना है कृषि, चारागाह, शिकार, उपयुक्त सभी। उपयुक्त सभी इसका आंसर है फोर्थ। निम्न में से कौन से, थर्ड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से जंतु विलुप्त हो जा रहे हैं? बाघ, गेंडा, गेंडा, ब्लूव्हेल, उपयुक्त सभी। इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। राष्ट्रीय जलीय जीव ब्लू व्हेल, डॉल्फिन, घड़ियाल, मगरमच्छ। इसका आंसर होगा डॉल्फिन सेकंड। कावर पक्षी बिहार में स्थित है। मुंगेर, गया, पटना, बेगूसराय। इसका आंसर होगा बेगूसराय फोर्थ। रिक्त स्थानों में पूर्ति कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, को डैश को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। इसका आंसर होगा 22 मई को। सेकंड क्वेश्चन है, देश का प्रथम राष्ट्रीय फर्क पार्क है। इसका आंसर है Jim Corbett national park Uttarakhand में जो कि है। तीसरा क्वेश्चन है, सं-, संकटापन्न प्रजा, प्रजातियों की सूची अभिलेख पुस्तक में रहता है। इसका आंसर है रेड डाटा पुस्तक। चौथा प्रश्न है, प्रवासी पक्षी सुदूर क्षेत्रों से डैश परिवर्तन के कारण पलायन करते हैं। इसका आंसर है जलवायु। पांचवा प्रश्न है, फर्न, शैवाल, जिनको, साइकैड आदि डैश पौधे हैं। इसका आंसर है जंगली। थर्ड क्वेश्चन है, कॉलम क को कॉलम ख से सधी संधि मिलान कीजिए। तो यहाँ पे सिर्फ आंसर दिया हुआ है, फर्स्ट का फोर्थ होगा। मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। डोडो का होगा मॉरिशन, मॉरिशस की विलुप्त जंतु। दोस्तों मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ। सेकंड का होगा फिफ्थ, थर्ड का होगा फर्स्ट और फोर्थ का होगा सेकंड और फिफ्थ का होगा थर्ड।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता से आप क्या समझते हैं? इसका आंसर होगा, पर्यावरण में पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं का एक संतुलन है। यदि इनमें से कोई भी घटन की संख्या कम या बहुत ज़्यादा होती है तो पर्यावरण असंतुलन असंतुलन की स्थिति में कोई असामान्य प्राकृतिक घटनाएं घटती रहती। इस प्रकार जैव विविधता का तात्पर्य है धरती पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीवों की प्रजातियां तथा उनका आपासी आपसी एवं पर्यावरण से संबंध है। विश्व के बारह बड़े जैव विविधता वाले देशों में भारत का छठा स्थान है। विश्व के बारह जैव विविधता स्थानों में से दो भारत में स्थित हैं। ये है पूर्वोत्तर ये है पूर्वोत्तर भारत तथा पश्चिम बाट भारत के ये दो क्षेत्र जैव विविधता के बहुत धनी हैं। सेकंड क्वेश्चन है, हमें जैव विविधता का संरक्षण क्यों करना चाहिए? इसका आंसर है, पर्यावरण घटक एवं एक घटक जंतु जगत तो दूसरा घटक पादप जगत है। जंतु जगत सिर्फ और सिर्फ मानव या पर्यावरण को क्षति ही नहीं पहुंचाता है, बल्कि प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से वह मानव तथा पर्यावरण के लिए उपयोगी होते हैं। पर्यावरण को संतुलित रखने में जंगलों का बड़ा महत्व है। जंगल के ऊपर ही हमारी वायुमंडल यह घट घटना निर्भर करती है, जैसे वर्षा, गर्मी, जाड़ा इत्यादि। विभिन्न जीव जंतु के एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। इतना ही नहीं, ये सभी जीव मानव जाति को भी किसी न किसी रूप में लाभ पहुंचाते हैं। जैसे न जाने कितनी मछलियां मानव के लिए जल स्रोत को साफ की होगी की होगी और अनंतः अपनी जान देकर मानव के पेट की तृष्णा को शांत की होगी। मेंढक यदि नहीं होते तो कीट पतंगों की संख्या इतनी अधिक हो जाती कि मानव को परेशान करके रख देता। अतः जैव विविधता का संरक्षण करना चाहिए। थर्ड क्वेश्चन है, विनाश के मुख्य कारण एवं उसके प्रभाव बताइए। आंसर है, जैव विविधता के विनाश के अनेक कारण हैं। बहुत हद तक तो मानव मानवीय क्रियाकलाप दोषी है तो दूसरी तरफ प्राकृतिक घटना या जलवायु परिवर्तन भी दोषी है। परंतु प्राकृतिक घटना या जलवायु परिवर्तन में भी कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मानव ही दोषी है। विनाश के मुख्य कारणों को इस प्रकार लिखा जा सकता है।
वनों का कृषि भूमि पे परिवर्तन, स्थानांतरी स्थानांतरी का झूमिंग कृषि, वनों का चारागाहों में परिवर्तन, अतिचारण, वनांगी वनाग्नि, आर्थिक कारण, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, घास के मैदानों का नष्ट होना, वायु, जल एवं मृदा प्रदूषण के संकट, जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता के विनाश का प्रभाव हमारे पर्यावरण पर बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, जो इस प्रकार है। जलवायु परिवर्तन, भूमंडलीय तापन, स्वास्थ्य पर प्रभाव, कृषि उत्पादन में कमी, वन्य जीवों की क्षति, कार्यक्षमता पर प्रभाव, महामारी, प्राकृतिक प्रकोप इत्यादि। चौथा क्वेश्चन है, रेड डाटा पुस्तक क्या है? इसका आंसर है, संकटग्रस्त प्राणियों प्राणियों के संरक्षण एवं संख्याओं में वृद्धि के लिए राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई कार्यालय चलाए जा रहे हैं संकट में। पड़े वन प्राणियों के स्थितियों को आठ श्रेणियों में सूचीबद्ध किया गया है। इस सूची को रेड डाटा सूची कहते हैं, यानी वह पुस्तक जिसमें सभी संकटपन्ना प्रजातियों का रिकॉर्ड रखा जाता है। दोस्तों, हम पांचवी प्रश्न पे आ चुके हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप इस वीडियो को LIKE करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप यहाँ पे क्वेश्चन आंसर आपको मिलेगा इस चैनल पे। फिफ्थ क्वेश्चन है, प्रवास से आप क्या समझते हैं? उत्तर है, जलवायु परिवर्तन के कारण साइबेरिया जैसी जगहों से निश्चित समय पर, दोस्तों पढ़ने में गलती हो रही होती है, आप लोग संभाल लीजिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है जो आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है, ये बिल्कुल सही है, आप देखकर लिख सकते हैं स्क्रीनशॉट लेकर। मैं बस पढ़ के आप लोग को बता रहा हूँ। निश्चित समय पर उड़कर यहाँ अंडे देने के लिए आते हैं, चूँकि उनके मूल आवास में आयत अत्यधिक ठंड पड़ता है, इसलिए वह स्थान पर उस समय जीवन यापन हेतु अनुकूल नहीं होता। इसी यात्रा को प्रवास करते हैं प्रवास करते हैं। यह यात्रा को तय करने वाले पक्षी को प्रवासी पक्षी कहा, कहते हैं। ये हमारे यहाँ कुछ ही दिनों के लिए आते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। प्रश्न सिक्स है, अभयारण्य एवं राष्ट्रीय पार्क से क्या ताल, तात्पर्य है तात्पर्य है? अपने राज्य के किन्हीं दो अभयारण्यों का नाम लिखें।
आंसर है, पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं के सुरक्षित रखने के लिए समाज तथा सरकार ने कुछ जगहों को संरक्षित किया है। कानूनी रूप से सुरक्षित जंगल जहां जंगली जंतु स्वतंत्र रूप से निवास करते हैं और उनके और इनके साथ छेड़छाड़ कर, करना एवं इनका शिकार करना प्रतिबंध होता है। अभयारण्य कहते हैं वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहां वे स्वतंत्र रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करते हैं, राष्ट्रीय पार्क कहलाता है। जैसे जैसे रणथम, सॉरी दोस्तों ये पढ़ना नहीं आ रहा है थोड़ा, मतलब रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क राजस्थान, जिम का Corbett national park Uttarakhand. Bihar राज्य में स्थित अभयारण्य वाल्मीकि वाल्मीकि अभयारण्य, गौतम बुद्ध अभयारण्य गया। सेवेंथ क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में संक्षेप में बताइए। बाघ जंगली पशु है जिसका अस्तित्व खतरे में है। शिकारियों द्वारा इसके खाल, हड्डी, दांत, नाखून आदि के लिए इसका, इनका प्रायः शिकार किया जा किया जा रहा है। इसके सुरक्षा के लिए बाघ को राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया है। बाघ को बचाने तथा इसमें बुद्धि के लिए यह एक रणनीति बनाई गई है, गई जिसे बाघ परियोजनाएं या प्रोजेक्ट टाइगर कहा जाता है। एट्थ क्वेश्चन है, अपने घर या विद्यालय को हरा भरा रखने के लिए आप क्या कर सकते हैं? अपने द्वारा की जाने वाली क्रियाकलाप की सूची तैयार कीजिए। इसका आंसर है, घर या विद्यालय को हरा भरा रखने के लिए निम्नलिखित क्रियाकलाप करेंगे। घर के आगे तथा चारों तरफ क्यारियां तैयार करेंगे। विभिन्न प्रजातियों के पेड़ पौधे तथा फल के पौधे लगाएंगे। उचित सिंचाई का प्रबंध करेंगे। समय समय खाद तथा छिड़काव करते रहेंगे। उसकी पत्ती तथा फूलों, फूल फल को समय समय तोड़ते रहेंगे। तो यहीं पे वीडियो समाप्त होता है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए अगर हमारी कोई गलती हो तो हमें उससे सुधारने की कोशिश करेंगे। THANKS FOR WATCHING friends.